हेलो एवरिवान वेलकम बैक टू माई चैनल तो काफी टाइम बाद में एक ट्राइंग टूल का अन्बॉक्स करने जा रही हूँ यह है एक पैंसल शापनर जो की काफी ज़दा यूनीक है एंड हम सभी आर्टिस्ट को यह काफी ज़दा हेल्पफुल होने वाली है तो गाइस देखते हैं इसके हेल्प से हम किस तरीके से पैंसल को शार्प कर सकते हैं एंड इसका रिजल्ट कैसा आता है एंड इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है तो यह सारी चीज़े अगर आपको जाननी है तो वीडियो पे बना रहे ना गाइस एंड चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना फॉर नोटिफिकेशन्स एंड इस प्रोड़क्ट का पर्चेस लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सो आप जाकर वहाँ से डिरेक्टली से बाइ कर सकते हैं सो चलिए गाइस इसको हम फटाफट से अन्बॉक्स कर लेते हैं इससे मैंने पर्चेस किया था एमेजॉन से एंड इसकी पैकेजिंग काफी अच्छी आई थी यह आप देख सकते हैं प्लास्टिक की जो पैकेजिंग है यह भी काफी बढ़िया है जो कि इस प्रोड़क्ट के साथ ही आपको मिल जाती है इसका मैंने जो प्राइस है वो यहाँ पे मेंशन कर दिया है तो यह तीन चीज़े आपको मिल जाती है पहला तो यह हमारा मेंट प्रोड़क्ट है और दूसरा यह माउंट करने वाला और तीसरा आपको यह यूजर मैनुल मिलता है जो कि इसके बारे में इंस्ट्रक्शन लिखे हुए है तो यह जो आप प्रोड़क्ट देख सकते हैं काफे ज़्यादा प्रीमियम लुक में है तो क्रोम का मेटल बॉड़ी पेंसिल शापनर है यह तो मेटल बॉड़ी है जिस वज़े से इसका जो वेट है वो थोड़ा सा हैवी है और काफे ज़्यादा प्रीमियम लुक है आप देख सकते हैं गाईज इसका जो shine है वह भी काफी बड़िया दिख रहा है एंड इसके साथ आपको ये attach करने वाला मिल जाता है इसको आप simply जो है table में attach कर सकते हैं आपको बस simply इसको table में लगाना है एंड इसके नीचे जो nut ball type के system है उससे आप जो है अटेश कर सकते हैं अपने टेबल में इसको काफी एजी ली एंड यहाँ पे आपको यह यूजर मैनुल मिल जाता है तो इसके बारे में काफी कुछ लिखा हुआ है यानि कि इसकी बिल्ड क्वालिटे कैसी है या फिर आपको इसका यूजर कैसे करना है एंड इसको रीड करके आप इसका यूजर करना आसानी से सीख भी सकते है तो इसको हम साइड में करते हैं अब देखते हैं कि इसका यूजर हम किस तरीके से कर पाते हैं इसका रिजल्ट कैसा आता है and unique sharpener तो ये look से लग ही रहा है बट इसका use करके हम देखते हैं क्या ये worth buying है या फिर हम artist के लिए क्या ये अच्छा है बिल्कुल ही या फिर इसका price के recording काम कैसा होता है तो यह सारी चीज़ हम देखते हैं यहाँ पे आपको इस तरीके का switch जैसा मिल जाता है तो switch को इस तरीके से आपको प्रेस करना है और इसको simply आगे की तरफ लेकर आना है यहाँ पे हमें इस pencil को डालना है दन हम इसको शार्प करना है तो देखते हैं हम pencil को शार्प करके तो यहाँ पे मैंने लिया है Artline का 10B pencil जो की है graphite pencil तो graphite pencil को मैं यहाँ पे शार्प करके देखने वाली हूँ कैसे वर्क करता है तो यहाँ पे आपको यह pencil को डालना है जिसके पहले आपको यह जो बटन लगा है उपर तो उसको प्रेस करना है और इसमें हम यह जो होल देख रहे हैं आप यह होल अच्छे से खुल जाएगा जब आप बटन को प्रेस करेंगे तो इसको प्रेस करने के बाद आपको पैंसिल को डालना है एंड देन इसको फिट कर देना है एक्चुलम इसको आपको टेबल में सेट करने के बाद ही शार्प करना होता है जिससे कि यह जो है हिलता नहीं है बट यहाँ पर मैं आपको शो करने के लिए ऐसे ही आपको बता रही हूं पहले तो यहाँ पर आपको जो है सिंपल सा एक हैंडल मिल जाता है सिंपल तो नहीं काफी यूनिक सा ही है तो आप इस handle को इस तरीके से roll-roll करके याशिय की round-round करके आप इस तरीके से घुमाएंगे तो आपको जो pencil है वो दर से sharp होने लगेगा तो जैसे जैसे आप इसको sharp करते जाएंगे तो वैसे-वैसे यह थोड़ा से lose होता जाएगा जो handle है क्योंकि ये handle में आपने जब pencil को डाला है तो ये थोड़ा सा tight है बड़ जब ये पूरी तरह से sharp हो जाता है तो ये थोड़ा सा loose हो जाता है तो जैसे loose हो जाएगा आपको pencil को simply इस तरीके से निकाल लेना है and आप देख सकते हैं इसका result कितने अच्छा से ये sharp हुआ है and इससे lead breakage भी नहीं होती है ये इसकी खास बात है तो guys अब देख लेते हैं सारे ही pencil को sharp करके कि क्या ये हर तरीके के pencil में work करता है तो यहाँ पर मैंने एक बहुत ही simple सी pencil ली है domes का यहाँ पर मैंने graphite pencil लिया है and इसको मैं sharp कर रही हूँ तो इसको भी इसने काफी बढ़िया से sharp कर दिया है इसका भी result काफी बढ़िया आया है अब मैं यहाँ पर एक color pencil को sharp करके देखती हूँ कि क्या इसमें अच्छे से work करता है क्या ये अच्छे से sharp कर पाता है and color pencil में भी ये काफी अच्छे से work किया है आप देख सकते हैं इसका जो tip है कितना ज्यादा fine है and sharp करने के बाद जो waste material है जो भी यहाँ पर sharpener के बाद जो material हमारे निकलते हैं लकडी वाले वो कहां जाते हैं तो वो इस box में एकठा होते हैं आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से and कितने अच्छे तरह किसे unique type में इसको आप simply निकाल सकते हैं and simply आप इसको वापस से इसमें attach कर सकते हैं and guys अब हम देखते हैं charcoal pencil को sharp करके यहाँ पर मैंने लिया है Camlin का soft charcoal pencil जो कि आप सभी को पता है guys आप सभी artist को पता है कि यह कितनी जल्दी तूट जाती है इसके जो lead होती है and कोई भी sharpner से इसको sharp कर लो बहुत ज़्यादा time भी लगता है तो देखते हैं इसमें यह कैसे work करता है so look at that guys की इसने कितने अच्छे से इसको sharp कर दिया है and यहाँ पर आप जो lead देख सकते हैं वो काफी अच्छे से sharp भी हुई है and इसका जो point है वो भी काफी अच्छे से दिख रहा है यानि की guys यह काफी अच्छे से काफी quickly इसकी help से जो है आप charcoal pencil को भी sharp कर सकते हैं without any lead breakage so guys यह जो sharpner है यह बहुत ही बढ़िया है आप देख सकते हैं इसने कितने अच्छे से सारे ही pencil में work किया है and इसको अब हम देखते हैं कि table में किस तरीके से attach कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं quickly आपको एक review देती हूँ इसका भी so table के इस part में आपको fit करना है जिससे कि यह काफी अच्छे से fit हो जाएगा and काफी easily आप pencil को sharp कर पाओगे आपको इसको हाथ से नहीं पकरना पड़ेगा आप simply इसको pencil को sharp कर सकते हो यह आपको mount करने वाला जो मिलता है screw type का तो यह आप देख सकते हैं जो gap है यहाँ पर आपका table fit हो जाएगा आपके यह pencil sharpener के साथ तो आप अपने table के हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हो तो simply आपको table के साथ इसको attach कर देना है यह हो गया अब attach and यह काफी मजबूती सा attach होता है आप हिलाओगे तो भी यह नहीं हिलेगा तो काफी बढ़िया से इसकी पकड़ बन जाती है and अब आप इसको simply use कर सकते हो so simply आप इस तरीके से pencil को रख दो and simply इसको sharp कर दो तो यह काफी अच्छे से attach हो गया है इसके साथ so यह जो tool है काफी ज़्यादा unique होने के साथ साथ काफी ज़्यादा यह helpful भी है हम सभी artist के लिए अगर आप art बनाते है and आपके पास काफी ज़्यादा work है pencil को sharp करने में आपको ज़्यादा time देना पड़ता है तो आप काफी quickly इसका use कर सकते हैं अगर आप expensive pencil यूज करते हो and यह आपके budget में है तो आप इसे ज़रूर buy करना काफी बढ़िया tool है यह बट अगर आप एक beginner हो and आपके budget में नहीं है तो ऐसा बिल्कुल ही ज़रूरी नहीं ही कि आपको लेना ही है तो अगर आप एक simple pencil का use करते हो तो आप simple sharpener का ही use करो काफी बढ़िया आपको result उससे भी मिलेगा बट अगर आपके budget में है तो इसको ज़रूर buy कर लेना मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए buy and take care and thanks for watching